Welcome back dear students. तो आज यहाँ पर हम एक इम्पोर्टेंट लेक्चर लेकर आए हैं। ध्यान रखना यहाँ पर ये जो जो भी यहाँ पर इकोलॉजी का पार्ट फर्स्ट हम यहाँ पर लेकर आए हैं, इस इम्पोर्टेंट लेक्चर के अंदर कई सारे इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट को हम कवर करने वाले हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बिल्कुल भी आप मिस मत करिएगा कोई सा भी पार्ट इस लेक्चर का। अगले आने वाले लेक्चर्स में भी हम कई इंपॉर्टेंट पार्ट को हम कवर कर रहे होंगे, साथ में ही हम क्वेश्चंस भी कर रहे होंगे कि किस किस टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पर आपसे एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। क्लियर है? कई स्टूडेंट्स के लगातार कमेंट्स आ रहे थे और इस वजह से हमने स्टार्ट कर दिया है ये सेशन यूट्यूब पे जो हमारा फ्री रहता है। हम कई बार जो क्लासेस हैं हम लाइव क्लासेस भी करने वाले हैं, तो अभी केवल हमने स्टार्ट किया है, फिर हम लाइव क्लासेस भी करेंगे। ठीक है, तो देखिए हम स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले देखिए क्लोरोसिस। ठीक है, हम मेन चीज़ों पर फोकस कर रहे होंगे यहाँ पर, क्योंकि आपसे एग्ज़ाम में वो ही पूछा जाता है। और ध्यान रखें एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम पूरी तरीके से यहाँ पर चलने वाले हैं। जो जो एग्ज़ाम में आपसे पूछे जाते हैं चीज़ें उनको ही हम कवर करने वाले हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पर क्लोरोसिस की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। सबसे पहले क्लोरोसिस क्या होती है? देखो क्या होता है, जब प्लांट्स के अंदर कई सारे जब न्यूट्रिएंट की कमी आ जाती है, कई सारे पोषक तत्वों की जब प्लांट्स में, पादप में कमी आ जाती है, तो उसके कारण क्लोरोफिल जो होती है वो प्लांट से गायब हो जाती है। यानी कि प्लांट की पत्तियों से क्लोरोफिल एक तरीके से विलुप्त हो जाती है, डिसअपियरेंस हो जाती है, और इस कंडीशन को ही कहा जाता है क्लोरोसिस। ठीक है, तो अब सिंपल सी बात है, अगर क्लोरोफिल जो है वो पत्तियों में नहीं होगी तो इसके कारण जो पत्तियां होती है, जो लीव्स होती है, वो येलो कलर की पड़ जाती है, पीली पड़ जाती है। ठीक है, किस किस के कारण होता है ये? सल्फर डाइऑक्साइड के पोल्यूशन के कारण हो सकता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के पोल्यूशन के कारण हो सकता है, ओजोन के कारण भी हो सकता है, और फ्लोराइड्स के कारण भी हो सकता है। तो यहाँ पर हम पोल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देख रहे हैं। तो पोल्यूशन किस किस के कारण क्लोरोसिस होती है? सल्फर डाइऑक्साइड के कारण, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के कारण, ओजोन के कारण और फ्लोराइड के कारण। तो अच्छे से ध्यान रखना, इन सब की वजह से क्लोरोसिस होती है। अगला इंपॉर्टेंट चीज़ है नेक्रोसिस। ठीक है, नेक्रोसिस किसके कारण होती है? ध्यान रखना, जब पोल्यूशन के कारण, देखो अच्छे से ध्यान रखना, ये दो चीज़ों से होती है दोनों डिसीज, न्यूट्रिएंट की कमी के कारण भी होती है, पोषक तत्वों की कमी के कारण भी होती है प्लांट्स में, और साथ में ही पोल्यूशन के कारण भी होती है। तो हम यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर क्योंकि इकोलॉजी का पार्ट देख रहे हैं तो सिंपल सी बात है पोल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर नेक्रोसिस क्या होती है?
जब जो प्लांट्स की सेल्स है, प्लांट के टिश्यूज़ की जो सेल है वो ब्रेकडाउन होने लग जाए, ठीक है, जो कोशिकाएं हैं वो क्या होने लग जाए, उसकी क्षति होने लग जाए, जब वो टूटने लग जाती है, किस किस के कारण, सल्फर, अ, डाइऑक्साइड के कारण, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के कारण, ओजोन के कारण और फ्लोराइड्स के कारण। इन सब के कारण जब सेल्स पर फर्क पड़ने लगता है, सेल्स की संख्या कम होने लग जाती है प्लांट्स के अंदर, उस कंडीशन को कहा जाता है नेक्रोसिस। तो बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे इस वाले पार्ट को कि नेक्रोसिस हम किसे कहते हैं। ओके, अगले पार्ट पर हम आते हैं। सभी स्टूडेंट्स के लिए ज़रूरी है कि Lab Attendant की प्रिपरेशन कर रहे हैं, लैब टेक्नीशियन की कर रहे हैं, बी एच यू की कर रहे हैं, आई सी आर की कर रहे हैं, group 5 की वैकेंसी के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है आपके लिए, बिल्कुल भी आपको कोई पार्ट इस, इनका मिस नहीं करना है, ठीक है। तो देखिए अगली इंपॉर्टेंट चीज़, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, ठीक है। ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, देखो हम लगातार हम लकड़ियों को जलाते हैं, फॉसिल्स को जलाते हैं, लगातार पेट्रोल डीजल जलता है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के कारण जो फ्यूल्स हैं हमारे, जो फ्यूल है उनके कंबशन के कारण या फिर लकड़ियाँ वगैरह इनके कंबशन के कारण लगातार कार्बन डाइऑक्साइड वायु के अंदर या फिर हम कहते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर बढ़ने लग जाती है, रिलीज होने लग जाती है। तो C O two is released into the air by the combustion of fuels, ठीक है। तो फ्यूल्स के कारण कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर के अंदर वातावरण में बढ़ने लग जाती है और इसके कारण क्या होने लग जाता है, अब देखो लगातार, और ये एक आंकड़ा है कि सी ओ टू का कंटेंट जो है लगातार लगभग हर साल 0.4% के रेट से बढ़ रहा है। याद रखना है आपको कि सी ओ टू का जो आंकड़ा है लगभग 0.4% रेट से हर साल दर साल बढ़ता जा रहा है। और इसके कारण क्या होता है, सबसे बड़ा इफेक्ट क्या होता है कि हमारी अर्थ जो है वो गर्म होने लग जाती है, वार्म होने लग जाती है। वार्म होने की वजह से हमारी पूरी अर्थ के सरफेस का टेम्परेचर लगातार बढ़ता जा रहा है ग्रीन हाउस इफेक्ट के कारण। और इसके कई दुष्परिणाम हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि जो आइस वगैरह है ये पिघलने लग जाता है, इसके कारण कई बार बाढ़ जैसी समस्या आ जाती है। तो ऐसी कई सारी प्रॉब्लम्स हमें इसके कारण देखने को मिलती है। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है, एक्चुअल में कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ना मेनली एटमॉस्फेयर में फ्यूल्स के कंबशन के कारण, यही हमारा ग्रीन हाउस इफेक्ट कहलाता है, ठीक है। तो ये अच्छे से ध्यान रखना। फिर इसके कारण ग्लोबल वार्मिंग भी होती है, फिर उन सभी टॉपिक को भी हम कवर कर रहे होंगे आगे, ठीक है। अभी हमने मेन टॉपिक इनको लिया है। आगे देखिए नेक्स्ट पार्ट में हम क्या देखने वाले हैं, इकोलॉजिकल इफेक्ट जो हम देख रहे हैं एयर पोल्यूशन का, ठीक है। तो जो एयर पोल्यूशन है, वायु प्रदूषण है, उसके क्या-क्या हमें इकोलॉजिकल इफेक्ट देखने को मिलते हैं। इकोलॉजी का मतलब क्या है, हमारा जो पारिस्थितिकी है, या फिर हम कहते हैं इकोसिस्टम जो है, ठीक है, उस पर किस तरीके से इफेक्ट देखने को मिलता है एयर पोल्यूशन का। सिंपल सी बात है, अगर पोल्यूशन में हमारा वातावरण गंदा होगा तो उसके कारण कई सारे हमें इफेक्ट देखने को मिलेंगे। एक आपके केस जो है कई वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो देखें, when an air is polluted with poisonous gas, जब जहरीली गैसों के द्वारा अगर एयर जो है वो प्रदूषित हो जाती है तो ऐसे में कभी-कभी डेथ भी हो सकती है, ह्यूमन की भी हो सकती है, दूसरे जानवरों की भी हो सकती है, प्लांट्स की भी हो सकती है, ठीक है। एक हमारे पास में भोपाल का केस है, भोपाल गैस ट्रेजेडी के नाम से जो पॉपुलर है, भोपाल गैस कांड के नाम से। ये कब हुआ था, पहले तो इसकी डेट याद रखना है आपको, सेकेंड दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में। तो दो दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में इसके कारण लगभग तीन हज़ार लोगों की जान गई थी, ध्यान रखना। तो भोपाल के अंदर जो भे-, भोपाल गैस ट्रेजेडी हुआ था उसके अंदर उन्नीस सौ चौरासी में दो दिसंबर को हुआ था और उसमें लगभग तीन हज़ार लोगों की जान गई थी। इसमें कौन सी गैस रिलीज हुई थी ये पूछा जाता है। मिथाइल आइसोसाइनेट एक टॉक्सिक गैस होती है, वो रिलीज हुई थी कहाँ से, ध्यान रखना, ये इंडस्ट्री वाले पार्ट से, यानी कि leakage of methyl isocyanate into the air from insecticide plant. तो इंसेक्टिसाइड जो प्लांट था उस प्लांट से यहाँ पर रिलीज हुई थी, ये ध्यान रखना। प्लांट मतलब कि इंडस्ट्रीज की हम बात कर रहे हैं, जो कि यूनियन कार्बाइड कॉरपोरेशन के द्वारा मैनेज किया जाता था उस प्लांट को, ठीक है। तो उसके द्वारा ये रिलीज हुई थी मिथाइल आइसोसाइनेट गैस, और इसके कारण इतनी जहरीली गैस होती है, टॉक्सिक गैस थी, और इसके कारण लगभग तीन हज़ार लोगों के आसपास इसमें मृत्यु हुई थी। तो ये बिल्कुल आप याद रखेंगे, ये वाला जो हमने इकोलॉजिकल इफेक्ट देखा है एयर पोल्यूशन का, ठीक है। अगले वाले पार्ट पर हम बढ़ते हैं। अगला है हमारा डिग्रेडेबल पोल्यूटेंट। डिग्रेडेबल पोल्यूटेंट को हम क्या कहते हैं हिंदी में, न-, एक तरीके से इसको पूरा नाम हम देखें तो बायोडिग्रेडेबल कहते हैं। क्या कहते हैं? बायोडिग्रेडेबल पोल्यूटेंट। बायोडिग्रेडेबल का मतलब है जैव निम्नीकरण प्रदूषक। का क्या कहा जाता है इसको? जैव निम्नीकरण प्रदूषक। क्या मतलब होता है इसका? ऐसे पोल्यूटेंट जो कि एक्चुअल में डिग्रेड हो जाते हैं आसानी से, आसानी से टूट जाते हैं, जो कि ज़्यादा हमारे इन्वायरमेंट को प्रभावित नहीं करते, इफेक्ट नहीं करते, नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, उनको बायोडिग्रेडेबल या जैव निम्नीकरण प्रदूषक कहा जाता है। तो ध्यान रखना है, the pollutant degrade after some time, ये कुछ समय बाद में ही ऐसे प्रदूषक जो होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, या फिर जलने के कारण हीट के द्वारा, ठीक है, या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म इनको ख़त्म कर देते हैं। ऐसे पोल्यूटेंट को हम बायोडिग्रेडेबल पोल्यूटेंट कहते हैं। इसमें क्या आता है? सीवेज वाला पार्ट, यानी कि जो हम कहते हैं जो घर का जो मल वाला पार्ट होता है, तो सीवेज वाला, सीवेज की हम बात करें यानी कि, अ, जो हमारा लाइव स्टॉक वेस्टेज है, यानी कि जानवरों के जो एक्चुअल में वेस्ट है या फिर मार्केट से जो गैरेज हम लाते हैं, ये सब चीज़ जो हम आ-, आसपास घर में जो चीज़ें सब्जियां वगैरह ये सब चीज़ें जो यूज़ करते हैं, ये थोड़े दिन बाद में क्या अपने आप नष्ट हो जाते हैं, या तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म नष्ट कर देते हैं या हीट के द्वारा नष्ट हो जाते हैं। ऐसे पॉल्यूटेंट को बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट कहा जाता है क्योंकि इनके ज़्यादा नुकसान नहीं देखने को मिलते हैं। Pollutant are easily disposed of, इनको आसानी से नष्ट किया जा सकता है, डिग्रेड किया जा सकता है, या तो नेचुरल प्रोसेस के द्वारा या ट्रीटमेंट के द्वारा प्लांट्स के अंदर। They can be turned into resource, और ये संसाधन के रूप में भी इनको परिवर्तित किया जा सकता है, जैसे कंपोस्ट बना दिया जाता है इनका, या मैन्योर यानी कि खाद बना दिया जाता है इनका। तो ध्यान रखना कंपोस्ट और खाद भी इनके द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। तो इनको कहा जाता है बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट। क्लियर है। अगले टॉपिक पर आइए आप, जो हमारा नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको भी हमें कवर करना है, ठीक है। तो देखिए नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट मतलब कि, अ, अनिम्नी, अ, जैव अनिम्नीकरण प्रदूषक कहते हैं इसको। क्या कहा जाता है? जैव अनिम्नीकरण प्रदूषक। क्या होते हैं ये? ऐसे पॉल्यूटेंट जो कि डायरेक्टली जो है ये टूटते नहीं हैं, आसानी से नहीं टूटते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना it is a pollutant which does not break down, जो टूटते नहीं है और ये कम जहरीली चीज़ों में नहीं परिवर्तित होते हैं, यानी कि जनरली ये जहरीले ही होते हैं, नुकसानदायक होते हैं, ये, अ, इनका अपघटन नहीं होता है, या फिर हम कह दें कि ये और किसी भी, अ, चीज़ों से टूटते नहीं हैं। जैसे कि हम बात करें इनका डिसिपेशन नहीं होता है। डिसिपेशन का मतलब क्या होता है? इनको तोड़ना एक तरीके से यूज़ होना इनका, डिस्पर्सल इनको नहीं किया जा सकता है, ठीक है। या फिर हम कहते हैं ऑक्सीकरण इनका नहीं होता है, या फिर इनका बायोलॉजिकल डिकम्पोजर्स जो होते हैं, बायोलॉजिकल डिकम्पोजर कौन होते हैं? जैसे कवक यानी कि फंजाई हुआ, बैक्टीरिया हुआ, ये डिकम्पोजर्स की तरह काम करते हैं, तो ये भी इनको नहीं तोड़ पाते हैं। तो ऐसे, ऐसे पॉल्यूटेंट जिनको, जिनका ना तो डिसिपेशन हो सके, ना डिस्पर्सल हो सके, ना ऑक्सीडेशन हो के, हो सके, ना ही बायोलॉजिकल डिकम्पोजर इनको तोड़ सकते हैं, ऐसे पॉल्यूटेंट को नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट कहा जाता है। ये जहरीले होते हैं, हमारे इन्वायरमेंट को, हमारे वातावरण को ये अफेक्ट करते हैं। कैसे? डीडीटी जैसे हैं, ठीक है। तो डीडीटी इसके अंदर आता है। कांच की हम बात करें, ग्लास, प्लास्टिक है, इन सबको आसानी से नहीं तोड़ा जा सकता, इनमें हजारों साल लग जाते हैं इनको टूटने में। It is also known as conservative और परसिस्टेंट पॉल्यूटेंट। तो ध्यान रखना है आपको ये भी कि इनको संरक्षित या फिर दृढ़ प्रदूषक कहा जाता है। परसिस्टेंट का मतलब क्या है? दृढ़, ठीक है। तो इनको दृढ़ प्रदूषक या फिर संरक्षित प्रदूषक भी कहा जाता है, क्योंकि ये लंबे समय तक रहते हैं एनवायरनमेंट के अंदर, पर्यावरण के अंदर, और उसको प्रदूषण उसमें फैलाने का काम करते हैं। क्लियर है? आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अगले टॉपिक पर आइए हम, हम यहाँ पर करते हैं। देखिए यहाँ पर हमने कुछ पोल्यूटेंट लिए, प्राइमरी पोल्यूटेंट, ठीक है। ये question one of the most popular question में से एक है आपके एग्जाम के अंदर। प्राइमरी और सेकेंडरी पोल्यूटेंट क्या होते हैं, यानी कि प्राथमिक और द्वितीयक प्रदूषक क्या होते हैं। पहली चीज़ ये ध्यान रखें, प्राथमिक प्रदूषक उसे कहा जाता है जो कि जिस फॉर्म में रिलीज होता है उसी में रहता है, ठीक है। जिस फॉर्म में ये रिलीज होता है यानी कि उत्सर्जित होता है वैसा ही रहता है, उसको क्या कहा जाता है, अ, प्राथमिक प्रदूषक यानी कि प्राइमरी पोल्यूटेंट कहा जाता है। जैसे कि जो भी अनबर्न्ड फ्यूल से कोई गैसेस रिलीज होती है, ठीक है, तो वो वैसी की वैसी रहती है। जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो रिलीज होती है मैक्सिमम इंडस्ट्रीज से और एयर पोल्यूशन फैलाने का काम करती है। जो बेंजोपायरिन है एक हाइड्रोकार्बन है जो कि सिगरेट की स्मोकिंग से रिलीज होता है, सिगरेट से रिलीज होता है, उसके धुएँ में पाया जाता है, ये भी उसी फॉर्म में एटमॉस्फेयर के अंदर रहता है। दूसरा है अमोनिया, अमोनिया भी जो रिलीज होता है वो भी इस फॉर्म में रहता है। नाइट्रोजन की जो ऑक्साइड्स होती है वो भी ऐसी की ऐसी रहती है। कार्बन मोनोऑक्साइड बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये, और लीड की हम बात करें ये भी पेट्रोल वगैरह इसमें पाया जाता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है प्राइमरी पोल्यूटेंट का, आपको ध्यान रखना कौन कौन से प्राइमरी पोल्यूटेंट होते हैं। प्राइमरी पोल्यूटेंट वो होते हैं जिस फॉर्म में रिलीज होते हैं उसी फॉर्म में रहते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर, ठीक है, उनको प्राइमरी पोल्यूटेंट कहा जाता है, ठीक है। अब दूसरी चीज़ हम देखने वाले हैं यहाँ पर सेकेंडरी पोल्यूटेंट क्या होते हैं, ठीक है, और ये इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आता है कई बार। तो ये one of the most important topic ही हम कर रहे हैं आपकी एग्ज़ाम के नज़रिए से, तो आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। हिंदी मीडियम वाले अगर स्टूडेंट्स हैं तो उनको भी ये समझ में आ रहा होगा। मैं अगली बार से कोशिश करूंगा और नोट्स भी आपको हिंदी मीडियम में ही प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। क्लियर है? तो देखिए यहाँ पर अगला क्या है हमारा, सेकेंडरी एयर पोल्यूटेंट यानी कि द्वितीयक वायु प्रदूषण। यानी हमने यहाँ पर क्या एयर, एयर पोल्यूटेंट को लिया है। पहले समझ लें यहाँ पर एयर पोल्यूटेंट ही मैक्सिमम वैसे सेकेंडरी के अंदर आते हैं, पर आप कुछ समझ लें सेकेंडरी एयर एयर पोल्यूटेंट या कोई से भी सेकेंडरी पोल्यूटेंट है उसका मतलब क्या है, ये प्राथमिक से जब ये जो प्राथमिक होते हैं वो अगर किसी दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए और ज़्यादा जहरीले बन जाए तो उनको सेकेंडरी एयर पोल्यूटेंट कहा जाता है। यानी कि वो कन्वर्ट होकर जिस फॉर्म में रिलीज हुए थे उससे कन्वर्ट होकर दूसरी फॉर्म में बन जाते हैं तो उसको क्या कहा जाता है, सेकेंडरी एयर पोल्यूटेंट कहा जाता है या फिर सेकेंडरी पोल्यूटेंट कहा जाता है। तो सेकेंडरी एयर पोल्यूटेंट की हम यहाँ पर बात करें वो पॉइजनस सब्सटेंस होते हैं जो कि प्राइमरी पोल्यूटेंट से बनते हैं, ठीक है। जैसे कि ब्राइट सनलाइट के अंदर नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन ऑक्साइड है, हाइड्रोकार्बन है और ऑक्सीजन, ये इंटरेक्ट करते हैं, ये रिएक्शन कर लेते हैं और कई सारे इससे भी ज़्यादा पावरफुल फोटो केमिकल ऑक्सीडेंट बना लेते हैं, जैसे कि ओजोन को बना लेते हैं।
पर ऑक्सी एसिटाइल नाइट्रेट यानी कि पैन को बना लेते हैं, एल्डिहाइड्स को बना लेते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड को बना लेते हैं और परऑक्साइड्स को बना लेते हैं। और ये काफ़ी मात्रा में ज़्यादा नुकसानदायक होती है, ज़्यादा हार्मफुल होती है, ठीक है। All this constitute photochemical smog, और इस सब के कारण एक फोटोकेमिकल स्मोक बन जाता है और जिसके कारण जो प्लांट है वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाते हैं। स्मोक किसे कहते हैं? एक्चुअल में जहाँ पर धुआँ वगैरह काफ़ी ज़्यादा जमा हो जाए पूरी तरीके से, स्मोक, जिसमें स्मोक भी होता है और फॉग जैसा भी होता है, उसको क्या कहा जाता है? स्मोक कहा जाता है। क्लियर है? तो अच्छे से ध्यान रखना primary and secondary air pollutant, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टूडेंट्स। आपको अगर लेक्चर अच्छा लगे तो कमेंट्स ज़रूर करना है, बिल्कुल बताना है आपको किस टाइप के लेक्चर्स लग रहे हैं, ठीक है, क्योंकि एक सिंपल से लेक्चर में बहुत एफर्ट लगते हैं, ये आप जानते हैं होंगे, आप पढ़ाई करते हैं उस टाइम एक्चुअली में आप ये सब चीज़ें जानते हैं, तो सिंपल सी चीज़ें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हैवी, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ हम यहाँ पर देखने वाले, स्मोग, ये ज़्यादा प्रॉपरली आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, पर ये क्या लिखा हुआ है, स्मोग लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है, स्मोग। तो क्या है स्मोग एक्चुअल में? Heavy loss of crop is caused by smog. हमने अभी देखा है कि स्मोग के कारण जब स्मोग जमा हो जाता है तो उसके कारण प्लांट फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाते हैं और इस वजह से हमारी जो फसल होती है उसका हमें बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो स्मोग के कारण फसलों का बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। स्मोग एक्चुअल में है क्या? स्मोग जो है वो स्मोक से यानी कि धुएँ से, और जो फॉग होता है, फॉग कोहरा जो होता है, ठीक है, तो स्मोक और फॉग से स्मोग बनता है, बिल्कुल ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स क्या है स्मोक के? ओजोन है, ओजोन है और पैन है। पैन मतलब परोक्सी एसिटाइल नाइट्रेट है। तो ओजोन और पैन जो है ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं जो स्मोक को बनाने का काम करते हैं। स्मोक के कारण क्या होते हैं, जो पत्तीदार सब्जियां होती है वो नष्ट हो जाती है, जो अनाज होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, जो टेक्सटाइल क्रॉप्स होते हैं हमारे वो नष्ट हो जाते हैं, जो ऑर्नामेंटल यानी कि आभूषण के लिए जो पादप होते हैं यानी कि जैसे फ्लावर्स वगैरह इन चीज़ों के लिए नष्ट हो जाते हैं, जो फ्रूट्स होते हैं हमारे वो नष्ट हो जाते हैं, और फॉरेस्ट के ट्रीज़ भी नष्ट हो जाते हैं। तो इन सब पर इफेक्ट पड़ता है इसका, बिल्कुल ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है स्टूडेंट्स से, ठीक है। अगले पार्ट पर हम आ जाते हैं, क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, ये हमने कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पर लिया हुआ है, इसको ध्यान रखना है। देखिए हम यहाँ पर मेनली एयर पॉल्यूटेंट से रिलेटेड अधिकतर बात करें तो वॉमिटिंग जो है, जो उल्टी आती है जिसको वमन कहते हैं, वॉमिटिंग किसके कारण होती है? जब सल्फर डाइऑक्साइड बढ़ने लगती है तो इसके कारण वॉमिटिंग होती है, ध्यान रखना। तो जब एयर के अंदर एस ओ टू की मात्रा ज़्यादा बढ़ने लगती है तो इसके कारण वॉमिटिंग होती है। क्लियर है। कभी-कभी कार्बन डाइऑक्साइड की ज़्यादा कमी होती है तो उसके कारण भी वॉमिटिंग हो जाती है, पर नॉर्मली एस ओ टू के कारण भी वॉमिटिंग होती है। जॉन्डिस जिसको हम पीलिया कहते हैं, तो ये क्या होता है, अर्सिन्स जो होता है, अर्सिन क्या है, एक मेट, यानी कि अर्सिन आप जानते हैं जिसको हम ए एस से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अर्सिन जो है वो आरबीसी के ब्रेकडाउन करवाता है, यानी कि रेड ब्लड सेल्स जो है उनको तोड़वाने का काम करता है और इसके कारण जॉन्डिस हो जाता है। तो ये बिल्कुल ध्यान रखना अच्छे से। ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी की अगर हम बात करें तो हमें पता है कि कोई जो सिगरेट पीता है उससे कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज होती है, ठीक है। तो सिगरेट के कारण क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज होती है और इसके कारण जब कार्बन मोनोऑक्साइड, क्योंकि वो ज़्यादा सोल्यूबल होती है हमारी बॉडी के अंदर और उसके कारण वो सी ओ टू की जगह कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो एक्चुअल में ऑक्सीजन के साथ जनरली रिएक्शन कर लेती है, या फिर हम कह दें कि हेमोग्लोबिन जो होता है ना, हेमोग्लोबिन से ऑक्सीजन की जगह कार्बन मोनोऑक्साइड जुड़ जाती है और उसकी वजह से बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी होने लग जाती है, जबकि कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा बढ़ने लग जाती है और इसके कारण कई सारे हार्मफुल इफेक्ट हमें देखने को मिलते हैं बॉडी के अंदर, फिर ऑक्सीजन की कमी देखने को मिलती है। तो carbon monoxide reduces oxygen carrying capacity of RBC. RBC के अंदर जो हेमोग्लोबिन होता है उसके अंदर ऑक्सीजन की कैरिंग कैपेसिटी को घटा देती है and permanent combination with haemoglobin, और हेमोग्लोबिन से जुड़ जाती है, जिसके कारण बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। ये अच्छे से ध्यान रखना है। अगला देखिए कफिंग, जो खांसी आती है हमें, coughing is induced by phosgene. Phosgene क्या होता है, कार्बोनिल क्लोराइड को हम फोसजीन कहते हैं। ये जो सी ओ सी एल होता है कार्बोनिल क्लोराइड, इसको क्या कहा जाता है, फोसजीन कहा जाता है, और फोसजीन के कारण कफिंग होती है। हेडेक की हम बात कर रहे हैं, सरदर्द, सरदर्द यहाँ पर सल्फर डाइऑक्साइड जो होती है इसके कारण सरदर्द भी होता है। तो एयर के अंदर अगर सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा है तो उसके कारण हमें हेडेक भी होता है, सरदर्द भी होता है, ठीक है। अगली चीज़ों पर देखिए, कैंसर की हम बात कर रहे हैं। कैंसर जो है वो कॉज बाय एयर पोल्यूटेंट, कई सारे वायु प्रदूषक के कारण, जैसे ऐश की हम बात करें जो राख जिसे हम कहते हैं, सूट की हम बात करें जो इंडस्ट्री से रिलीज होता है, स्मोक की हम बात करें, या फिर क्रोमियम की बात करें, निकल की हम बात करें, या फिर रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो होते हैं यानी कि रेडियोधर्मी तत्व जो होते हैं, इन सब के कारण कैंसर होता है, ठीक है। तो ये अच्छे से ध्यान रखना, कैंसर हो सकता है इन सभी की वजह से। क्लियर है। म्यूटेशन क्या है? म्यूटेशन मतलब होता है उत्परिवर्तन, ठीक है, मतलब चेंज होना, सडन चेंज को म्यूटेशन कहते हैं। तो कई सारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जो है वो म्यूटेशन करते हैं। ओजोन प्रोडक्ट जो होते हैं वो भी क्रोमोसोम के अंदर म्यूटेशन ला सकते हैं, यानी कि क्रोमोसोम की संख्या या उनके उनके ऊपर जो जीन पाए जाते हैं वो चेंज हो सकता है कई सारे ओजोन प्रोडक्ट के कारण भी। तो ये ध्यान रखना, इनकी वजह से म्यूटेशन होता है। ये ऐसे, ऐसे पोल्यूटेंट या इस टाइप के सब्सटेंस जिनके कारण म्यूटेशन होता है उनको म्यूटाजन्स कहा जाता है। कार्डियक डिसीज की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। कार्डियक मतलब हार्ट से रिलेटेड है, तो कार्डियक डिसीज के अंदर आ, कौन करता है कार्डियक डिसीज? कैडमियम जो है, कैडमियम जिसको हम सीडी से रिप्रेजेंट करते हैं, वो हाई ब्लड प्रेशर ला देता है, तो इसकी वजह से हाई ब्लड प्रेशर आता है। और अगर हाई ब्लड प्रेशर है तो सिंपल सी बात है हार्ट की डिसीज़ के खतरे ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो इस वजह से कैडमियम के कारण हार्ट डिसीज़ के खतरे रहते हैं। निमोनिया की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। निमोनिया जो है वो is caused by breathing too much of manganese particle, तो इसके अंदर क्या हो जाता है, मैग्नीज पार्टिकल्स के कारण भी निमोनिया जैसी प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो ये हमने एयर पोल्यूटेंट के कारण कुछ ह्यूमन डिसीज़ का पार्ट देखा है। यहाँ पर आगे वाले पार्ट देखिए, ये जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इसको हम देखने वाले हैं, ठीक है। डिप्लेशन ऑफ ओजोन अम्ब्रेला बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट, ठीक है। तो ये वाला पार्ट जो है ओजोन वाला one of the most important part है, क्योंकि ध्यान रखना यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं और इसलिए देखो, हाँ, कई बार मैंने इसमें सबसे पहले टॉपिक ये क्यों लिया, क्योंकि ग्रुप फाइव के जब पिछला टॉप आप पेपर देखेंगे ना, जो अभी पिछली एग्ज़ाम हुई थी जिसमें हमारे जो बायो रैंकर से पढ़ने वाले स्टूडेंट थे उनके थर्टी फाइव से भी ज़्यादा सिलेक्शन थे Lab attendant के अंदर और लैब टेक्नीशियन के अंदर भी थे कई सारे स्टूडेंट्स के सिलेक्शन में। तो उसके अंदर जो पेपर की अगर एनालिसिस हम देखें तो यहाँ पर इस टाइप के क्वेश्चन ही मैक्सिमम आए हुए हैं और इनमें बहुत प्रॉब्लम होती है स्टूडेंट को, क्योंकि मैक्सिमम बायोलॉजी ऐसी चीज़ें तो पढ़ लेते हैं अधिकतर जो कॉन्सेप्ट वाली चीज़ें, पर ऐसी चीज़ें मिस कर देते हैं जो ईजी चीज़ें होती हैं और ये डायरेक्ट पूछे जाने वाली चीज़ें हैं। इसलिए हमने सबसे पहले इकोलॉजी वाले पार्ट को किया है ताकि आपके सारे इकोलॉजी से क्वेश्चन बने अच्छे से। और इकोलॉजी ऐसा टॉपिक है जहाँ पर हर जगह यानी कि कोई सी भी एग्जाम हो उसमें क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर बात करें डिप्लेशन ऑफ ओजोन अम्ब्रेला, ठीक है। हमें पता है कि लगभग हमारे वातावरण में हम पृथ्वी की सतह की अगर हम बात करें, यानी कि अर्थ की सरफेस से लगभग थर्टी किलोमीटर ऊपर, लगभग थर्टी किलोमीटर एबव जो है एक तरीके से ओजोन लेयर की एक परत पाई जाती है, ठीक है, जिसको हम ओजोनोस्फीयर भी कहते हैं, ठीक है। तो ओजोन लेयर की एक परत पाई जाती है जो एक तरीके से छाते जैसा बना लेती है, इसलिए यहाँ पर ओजोन अम्ब्रेला वर्ड यूज़ किया गया है। तो एक तरीके से वो ऊपर छाते की तरह बना लेती है पृथ्वी के ऊपर, और इसकी वजह से जो हार्मफुल रेडिएशन होती है, कौन सी हार्मफुल रेडिएशन? अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जो होती है, यूवी किरणें जो होती हैं, या फिर हम कह सकते हैं पराबैंगनी किरणें जो होती है, जो सन से आती है, उनको ये रोकने का काम करती है, ठीक है। तो ध्यान रखना, it prevent the penetration of harmful ultraviolet radiation from the sun and thus protect the life on earth. क्योंकि ये यूवी रेज जो होती है ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती है, अगर ये आ जाए तो इसके कारण कई सारे नुकसान हो सकते हैं। देखो, परंतु आज के टाइम पर क्या है, ये जो हमारी ओजोन लेयर है ये नुक-, इसका लगातार ये टूटती जा रही है, इसका नुकसान होता जा रहा है, किसके कारण? तो देखो depletion of the ozone umbrella which may occur by the use of एक तो फ्रेयोन जो होते हैं उसके कारण, C F C carbon chlorofluorocarbon compound होते हैं जैसे कि रेफ्रिजरेटर के अंदर जो यूज़ होते हैं, तो रेफ्रिजरेटर में जो फ्रेन की बात करें या फिर सी एफ सी की बात करें या फिर क्यूलेंट जो होते हैं जो कि, अ, कूलर की तरह एक्चुअल में डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर में यूज़ किए जाते हैं, इन सब चीज़ों के कारण हमारी जो इनसे हार्मफुल ये केमिकल रिलीज़ हो रहे हैं ये हमारी ओजोन लेयर को जो है नुकसान पहुंचाने का काम कर रहे हैं। और ध्यान रखना, the depletion of ozone layer by 1% result in increase in the incident of skin cancer by 5 to 7%। तो जब अगर 1% भी डिप्लेशन हो जाएगा ओजोन लेयर का तो स्किन कैंसर का जो चांस होता है वो लगभग 5 से लेकर 7% बढ़ जाता है। और ओजोन होल जो है ये अंटार्कटिका में देखा गया है, ध्यान रखना है, तो अंटार्कटिका के अंदर ओजोन होल देखा गया है, तो ये काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है एक तरीके से। और अच्छे से आपको ध्यान रखना है कि ओजोन लेयर किन किन, अ, चीज़ों की वजह से टूट सकती है, ठीक है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन और फ्रेयॉन जो है वो मेन इसके अंदर है जो ओजोन लेयर को तोड़ने का काम करते हैं। अगली चीज़ पर हम आ जाते हैं यहाँ पर देखिए, न-, रेडिएशन जो होते हैं वो जनरली दो तरीके के होते हैं। एक तो नॉन आयनाइजिंग रेडिएशन होते हैं। नॉन आयनाइजिंग रेडिएशन का मतलब क्या है, जो एक्चुअल में आयनाइज नहीं करते हैं, ठीक है, जो आयनाइजेशन नहीं करते हैं, आयनाइज मतलब जो आयंस बना दे किसी चीज़ का, गैसेस को आयंस में कन्वर्ट कर दे उसको आयनाइजिंग कहते हैं, और जो नहीं कर पाता उसको नॉन आयनाइजिंग कहते हैं। तो नॉन आयनाइजिंग रेडिएशन कौन कौन से, अल्ट्रावायलेट रेज जो होती है वो नॉन आयनाइजिंग रेडिएशन होता है, इंफ्रा रेज जो होती है वो भी नॉन आयनाइजिंग होती है, ठीक है, एक्सेट्रा। यूवी रेज जो है उसके कारण स्किन में बर्निंग होती है, ठीक है, और स्किन कैंसर भी हो सकता है हमें, तो स्किन जो होती है वो जलने लगती है, एक तरीके से जल, जलने सा महसूस होता है। इंफ्रा रेज जो होता है वो एटमॉस्फेयर के अंदर टेम्परेचर को बढ़ाने का काम करती है और इसके कारण फाइनली ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है। तो नॉन आयनाइजिंग रेडिएशन क्या करती है, ये एक्चुअल में टेम्परेचर को बढ़ा रही है और साथ में यूवी रेज जो है वो स्किन में जलन करती है और स्किन का कैंसर भी कर सकती है। जबकि आयनाइजिंग रेडिएशन जो होती है, आयनाइजिंग रेडिएशन जिनको हम जनरली एक्सरे मतलब कई सारे इन चीज़ों में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें आयनाइजिंग रेडिएशन में क्या एक्सरे है हमारी, हम इसके अंदर गामा रेस को ले सक-, सकते हैं, बीटा रेस को ले सकते हैं। तो x ray, gamma rays, beta rays जो है ये जेनेटिक इंजीनियरिंग, अ, इंजरी भी कर सकती है क्योंकि इनके कारण म्यूटेशन हो सकता है। हमें पता है, अ, अगर कोई एक्सरे करवाता है तो उसमें म्यूटेशन का भी खतरा होता है क्योंकि एक्सरे से म्यूटेशन आ सकता है, ध्यान रखना अच्छे से, क्लियर है, उत्परिवर्तन आ सकता है। तो ये इनको आयनाइजिंग रेडिएशन कहा जाता है जो कि एक्चुअल में आयनाइज कर देते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स हमने कई इंपॉर्टेंट टॉपिक इस इंपॉर्टेंट लेक्चर के अंदर कवर किए हैं। आई होप कि आपको ये लेक्चर बहुत पसंद आएगा, ठीक है। अगर अच्छा लगा है तो आप कमेंट ज़रूर करें और, अ।